पूरे भारत में चमेली की बेल आम तोर पर घरों और बगीचों में लगाई जाते हैं जिसके फुलों की खुज भी बड़ी मन्मोहप होती प्रशन करने वाली होती हैं उत्तरप्रदेश के जैनपूर इलाके जो होते हैं गाजी पूर जिले में इसका खास करके कहा जातो ज़्यादा खेती किया भी जाता है उगाया जाता है तो मैं आप लोगो को इसके मिलने अरवेदिक फैदे को आज के इस बड़ों उसमिन के नम से जनते हैं- आप कई से चाना जाते हैं में यह कोमेट सक्षिन में ज़रूर बताना इसका स्वात तीकhा होता सुगधीत होता है – और चमेली के पत्ते हरे और फूल फूल सफेद रंके होते हैं जिहां इसे चमेली भी बोलते हैं और इसे कई जगा चम बेली के नाम से जानते हैं और अंग्रेजी में हम इसे जास्मीन के नाम से जानते हैं तो इसके मिनने वाले फैदा को मैं आप लोगों को अपने इस वीडियो के मधम से समझान वीडियो के बीच में बताऊंगा इससे पहले आप दोगों को इसका मिन्नों वाले धेरो सारे फायदा को बता देता हूं तो मसूडे के दर्दा होने पर चमेली के पत्ते से बने काढ़े से बराबर गरार करने शे जो मसूडे के दर्दा होते हैं वर ठीक हो जाते हैं तुचा रोग है तो चमेली की फूलो को पीछ करके बनी लूग दिको, तुचा रोग जैसे के दाध खाज खुजली समें रोजाना 2-3 वला गानेने से, दाध खाज खुजली ठीक हो जाती हैं, मित्र नपूँशक्ता दूर करने के लिए शिगरपटन दूर करने के लिए इसक पुनी बवसे दुर करने के लिए चमेली के पत्ते करस तील के तेल में बराबर मातर में मिला करके आग पर पकाएं। जब पानी उड़ जाए और किवाल तेल से सरह जाया तो इस तेल को गुदा में दो से तीन बननी में तुर्प से लगाया जाएं। इससे पुनी बवसे नश्टा हो जाती हैं। सीर के दर्दा दूर करने के लिए इसके फूलों को लेप या चमेली के तेल कपाल यानी के मस्तक पर लगाने से या थोड़ा सा मालिस कर देने से सीर के दर्दा दूर हो जाती हैं। आखों के दर्दा दूर करने के लिए चमेली के फूलों को लेप क हैं जिहां मांसिग तनाव की कारण डिप्रेशन आ गहें तो इसे धूर कनने के लिए इसका तेल सीर पर मालिष करना बहुत ज्यादा लापकरी होता है आये जानते हैं किस प्रकार से छाले को दूर करते हैं तो मूह के छाले दूर कनने के लिए चमयली के पत्ते को मुह में आहने मा दोस्तो नमस्कार।